घोग्रा महादेव दर्शन के लिए हर साल लाखों लोग महाशिवरात्रि पर्व पर पेंच नदी में स्थित घोग्रा महादेव दर्शन के लिए आते हैं। पर इस साल प्रशासन ने corona संक्रमण को देखते हुए इस साल की महाशिवरात्रि यात्रा रद्द करने से भक्तों को इस मर्तबा भगवान शिवजी के दर्शन का अवसर प्राप्त नहीं हो सके, जिससे भक्तों में खासी नाराजगी दिखाई दी। यहाँ घोघरा महादेव पेच नदी में शिवजी की प्रतिमा विराजमान है, जिससे यहाँ का परिसर बहुत ही सुंदर दिखाई देता है, जिसमें शिवजी की मूर्ति नदी के बीचों बीच स्थापित की गई है। हर साल महाशिवरात्रि पर्व पर भगवान शिव के दर्शन के लिए श्रद्धालु आते हैं, पर इस साल corona काल होने से प्रशासन ने इस साल की महाशिवरात्रि यात्रा रद्द कर दी है, जिससे यहाँ पर आने वाले श्रद्धालुओं को दर्शन का लाभ नहीं मिल सका। जहाँ सुबह से पुलिस प्रशासन ने कड़े बंदोबस्त कर यहाँ पर जाने वालों को रोक दिया। बीच नदी में दर्शन के लिए श्रद्धालुओं को अनुमति नहीं होने से श्रद्धालुओं को निराश होकर वापस जाना पड़ा। हाल ही में प्रशासन की ओर से एक बैठक बुलाकर वहाँ निर्णय लिया गया। 200 लोगों में इस साल की यात्रा पूरी कर पूजा पाठ की जाए। 200 श्रद्धालुओं में ही इस साल की यात्रा पूरी करने का आदेश प्रशासन की ओर से दिया गया था, जिसकी वजह से सुबह से यहाँ आने वालों को पुलिस प्रशासन द्वारा दर्शन के लिए अनुमति नहीं दी गई। हर साल यहाँ पर हजारों श्रद्धालु दर्शन के लिए आते हैं, जहाँ पर सैकड़ों दुकानें यहाँ पर लगी रहती हैं। आने वाले श्रद्धालु यहाँ पर खरीदारी कर दर्शन करते हैं, जिससे यह भारी पैमाने पर दुकानदारों में खुशी की लहर दिखाई देती है। पर इस साल यहाँ पर एक भी दुकान प्रशासन की ओर से लगाने की अनुमति नहीं दी गई, जिससे भारी नुकसान छोटे बड़े दुकानदार को सहना पड़ रहा है। आज महाशिवरात्रि होने से घोघरा महादेव देवस्थान परिसर में 200 लोगों की उपस्थिति में पूजा अर्चना कर महाशिवरात्रि पर्व मनाया गया, पर हजारों दर्शनार्थी इस मौके पर बिना दर्शन किए वापस लौट गए, जिससे दर्शनार्थियों में बड़ी नाराजगी दिखाई दी। प्रशासन ने इस साल corona प्रभाव कम होते हुए भी महाशिवरात्रि पर्व पर दर्शनार्थियों को दर्शन लेने से मना करने से लोगों में खासी नाराजगी दिखाई दी। वहीं यहां लगने वाले छोटी बड़ी दुकानें प्रशासन ने अनुमति नहीं देने से नहीं लगाई, जिससे यहां पर दुकानदारों को आर्थिक नुकसान सहना पड़ रहा है। जबकि आए दिन शनिचर इतवार को बाहर गांव से श्रद्धालु बड़ी संख्या में आते हैं, तब corona प्रादुर्भाव होता नहीं क्या? इस तरह का सवाल तकनीक दुकानदारों ने उपस्थित किया गया। जबकि यात्रा सुचारू रूप से हो सकने के आसार इस साल होते हुए भी यहाँ की यात्रा प्रशासन ने बेवजह रद्द कर दी। आखिर क्या हासिल किया, यह सवाल यहाँ के छोटे बड़े दुकानदार प्रशासन से कर रहे हैं। जबकि हर तरफ महाशिवरात्रि बड़े धूमधाम से मनाई जा रही है, वहीं घोघरा महादेव देवस्थान की यात्रा रद्द करने से खासी नाराजगी स्थानिक में दिखी है। पारशिवनी पुलिस विभाग की ओर से इस मर्तबा भारी पुलिस बंदोबस्त यहाँ लगाया गया, जिससे भारी शहरों से आने वालों को दर्शन की अनुमति नहीं दी गई। जिलाधिकारी द्वारा दिए गए आदेश का पालन पुलिस प्रशासन ने पालन किया। वाहनों को घोघरा पेच नदी में आने की अनुमति नहीं होने से श्रद्धालु पैदल ही चलकर दर्शन करते नजर आए। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।